तो आज के इस वीडियो में जो लोग बेसमेंट बनवाने की सोच रहे हैं उन्हें तीन बातों की प्रॉपर जानकारी होनी ज़रूरी है। आज के वीडियो का हमारा टॉपिक भी यही है। इसमें हम तीन टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला ये कि बेसमेंट बनवाने की ज़रूरत हमें क्यों होती है, दूसरा इसमें क्या कॉस्ट आता है, तीसरा अगर आप बेसमेंट बनवा लेते हैं तो आपको किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ये तीनों टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिससे कि आप ये डिसाइड कर सके कि आपको छोटी जगहों में बेसमेंट बनवाने की ज़रूरत है या फिर नहीं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को ज़रूर हिट करें और ऑल पे क्लिक करें ताकि हमारे जो और भी वीडियो के नोटिफिकेशन वो आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो जो पहला टॉपिक है वो ये कि बेसमेंट बनवाने की ज़रूरत क्यों है। देखिए, कई लोग ऐसे होते हैं जो छोटे मकान बनवाते हैं, समथिंग पाँच सौ फीट, आठ सौ फीट या फिर हज़ार स्क्वायर फीट, तो वहाँ भी बेसमेंट का निर्माण करवाते हैं। देखिए, अब बेसमेंट के साथ में एक समस्या ये है कि अगर आप छोटी जगहों पर बेसमेंट का निर्माण करवाते हैं तो इसमें आपको और भी ज़्यादा कॉस्ट लगता है। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि आपको बेसमेंट की ज़रूरत क्यों है, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि कई जगह आपने देखा हो कि किसी के यहाँ बेसमेंट का उसने निर्माण करवाया, इसलिए आपको उसकी ज़रूरत महसूस हो रही है। दूसरा ये कि कमर्शियल जो बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स है उसमें बेसमेंट का निर्माण पार्किंग के लिए करवाया जाता है, या अगर आपकी दुकान या शॉप है तो उसमें आप स्टोरेज के रूप में भी बेसमेंट का निर्माण करवा सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट तो ये कि आप अपनी ज़रूरत को देखिए, क्या वास्तव में आपको बेसमेंट की ज़रूरत है या नहीं। अब इसमें जो दूसरा टॉपिक आता है वो है कॉस्ट का। जैसे कि अगर आप हज़ार स्क्वायर फीट का मकान बनवा रहे हैं तो यहाँ पे आपका जो हज़ार स्क्वायर फीट के मकान में जो आपको पैसा लगता है वो है दस से बारह लाख रुपए में आप अपने मकान को पूरा कंप्लीट कर सकते हैं, हज़ार स्क्वायर फीट के मकान को। लेकिन अगर आप हज़ार स्क्वायर फीट का बेसमेंट बनवाते हैं तो आपको कम से कम आज के डेट में दो हज़ार तेईस में अट्ठारह से बीस लाख रुपए चाहिए होते हैं। ये बेसमेंट का टोटल कॉस्ट होता है। अब देखिए, ये इसमें आपके इतने पैसे एक्स्ट्रा इसलिए लगते हैं क्योंकि बेसमेंट के लिए आपको गड्ढे खुदवाने की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि आपको वो पूरा सरफेस चाहिए जिसमें आप बेसमेंट बना सकें। दूसरा, इसमें जो आपको सबसे बड़ी आपका जो इसमें कॉस्ट या खर्चा जो आता है वो है इसके वॉल में, यानी कि बेसमेंट के निर्माण के पूरे प्रोसेस में, और इसमें जो वाटर प्रूफिंग होती है उसमें। अगर आपने बेसमेंट बनवा लिया और उसमें पानी भरने की समस्या आने लगती है तो वो बेसमेंट आपके कोई काम का नहीं रहता। तो आपको बेसमेंट बनवाने से पहले इसमें कहीं से भी लीकेज ना आए, इसके बारे में पहले सोचना पड़ता है। दूसरा, अगर आपने छोटी जगहों पर बेसमेंट बनवा भी लिया तो अब इसमें आपको क्या क्या प्रॉब्लम होती है, आपको ये भी विचार करना होता है। देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये कि कई लोग जो बेसमेंट बनवा लेते हैं उनके साथ समस्या ये होती है कि बेसमेंट बनवाने के बाद या तो उनके बेसमेंट में पानी भर रहा है या फिर सीढ़न की समस्या है, या फिर पानी उनके बेसमेंट में कहीं दीवार से या फिर छत से अंदर आने लगता है। तो देखिए, बहुत से लोग क्या करते हैं कि जो बेसमेंट बनवाते समय वो आर सी सी की वॉल ना करवाकर वो क्या करते हैं, ब्रिक की वॉल करवाते हैं। तो इससे होता क्या है कि वो लोगों का ये मानना रहता है कि हम जिस एरिया में रहते हैं वहाँ पे पानी की ज़्यादा समस्या नहीं है, तो भविष्य में यहाँ कभी पानी आने के चांसेस भी नहीं। तो देखिए, बेसमेंट में आर सी सी की वॉल यानी कि कंक्रीट की वॉल इसलिए की जाती है क्योंकि जब पानी गिरता है तो यही पानी जब नीचे ज़मीन में बैठता है तो वो पानी आपके बेसमेंट में ना आए, इसलिए यहाँ पे आपको आर सी सी की वॉल प्रोवाइड करने का ऑप्शन दिया जाता है। अगर आप ब्रिक की वॉल करते हैं तो इसमें आपको समस्या होगी ही, और इसके बाद जब आपके यहाँ पानी आएगा तो आप इस चीज़ से हमेशा परेशान रहेंगे। उसके बाद होता क्या है कि आप जो है पानी को रोकने के अलग-अलग विकल्प ढूंढने लगते हैं, जिसमें आपके पैसे और भी ज़्यादा जाते हैं। अगर आपको वाकई में बेसमेंट की ज़रूरत है तो आप इसके बारे में पहले अच्छे से विचार कर ले, उसके पूरे प्रोसेस को समझ ले, उसके बाद बेसमेंट बनाने का फैसला ले। और इसके पहले कि बेसमेंट का पानी कैसे रोका जाता है, उसका कैसे ट्रीटमेंट किया जाता है, इसके बारे में पूरी जानकारी होना ज़रूरी है। इसके बाद ही आप बेसमेंट का काम चालू करवाएं। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।